दुनिया में कहीं भी अगर जेल का जिक्र होता है तो सबके मन में सबसे पहला खयाल जेल की कुरूटा, कड़ा व्यवहार और सजा कही आता है पर दुनिया में सभी जेल सिर्फ खतरनाक नहीं होते, कुछ जेल इतनी खुबसूरत भी होती हैं कि वो कैदियों के लिए सजा कम और मज़ा ज्यादा देती हैं आईए जानते हैं दुनिया की सबसे खुबसूरत जेलों के बारे में पैस्टॉय प्रिजन नार्वे इस जेल में करीब 100 कैदि हैं लगजरी के तौर पर इनके पास टैनिस खेलने, होर्स राइडिंग, फिशिंग और सन बातिंग जैसी सुविदाएं हैं यहां पर कैदियों पर पाबंद्या ना के बराबर हैं केबू प्रिजन फिलिपेंज यह जेल लगजरी में बहुत आगे नहीं है लेकिन कैदियों की रीक्रियेशन और क्रियेटिविटी बढ़ाने में यहां का माहल बहुत सही होगी है यहां पर कैदियों को म्यूजिक और डांस के शौक को निखारने का खास मौका दिया जाता है यहां पर कैदि सिविलियन्स के सामने परफॉर्म भी करते हैं हेल्डन प्रिजन नॉर्वे यह जेल पूरी तरह से हर्याली से गिरी हुई है और यहां पर नेचरल लाइट भी खूब आती है इस जेल को कैदियों के साथ मानवी विभार के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है यहां हर कैदि को पर्याप्त प्राइवेसी मिलती है और टीवी, मूवीज, वीडियो गेम्स, जिम जैसी तमाम सुविदाएं भी मौजूद है हम पी एडिवेल, स्कॉटलेंड यहां पर हर कैदि को हफते में 40 घंटे प्रोड़क्तिव स्किल डेवलक्मेंट के लिए दिये जाते है यहां पर कैदियों को एक बार फिर से आम नागरिकों जैसा बनाने पर फोकस किया जाता है और्टको करेक्शन, फैसिलिटी, न्यूजिलेंड यहां पर भी कैदियों के स्किल्स बिल्डिंग पर फोकस किया जाता है यहाँ पर कैदियों को बेहत सुविधा जनक कमरे मुहया कराये जाते हैं हाला कि यहाँ सुरक्षा भी बेहत कड़ी है यहाँ पर कैदी इंजिनियरिंग, डेरी, फार्मिंग और कुकिंग जैसे कामों में लगाये जाते हैं सेन पैडरो, बोलिविया इस जेल को एक खास कम्यूनिटी सेटप के साथ तयार किया गया है यहाँ पर कैदी अपना नेता खुद चुन सकते हैं चेंप, डॉलन, प्रिजन, स्विज़र लेंड इस जेल के सेल्स को देख आपको लगेगा कि जैसे किसी यूनिवर्सिटी का शांदार हॉस्टल हो यहाँ पर सभी कैदी साथ मिलकर एक दूसरे के रीहेब के लिए मदद करते हैं सो दोस्तों, ये दुनिया की कुछ जेल हैं जहां से कैदी बाहर आना नहीं चाते अगर ही वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजे सब्सक्राइब करने के लिए नीचे दिये हुए रेड बटन पर आपको ख्लिक करना है इसके बाद बाजू में दिये गए बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर ले तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद